हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, बच्चों हमने exercise number 3.1 already we have solved in our previous class. आज हम टेस्ट डिविजिबिलिटी रूल के बारे में पढ़ेंगे और 2 से लगा करके 11 तक के बारे में सीखेंगे। यस, वैसे तो हमने हमारे प्रीवियस क्लास में पढ़ा भी है, लेकिन अगर हमें ये डिविजिबिलिटी रूल अच्छे से याद है तो हम काफ़ी कैलकुलेशन हमारे इजी हो जाते हैं डिवाइड सब्ट्रैक्ट करना। सबसे पहला डिविजिबिलिटी रूल नंबर 2। 2 के लिए कोई भी नंबर अगर उसके लास्ट में डिजिट है 0, 2, 4, 6 और 8 तो वो डिविजिबल है किससे? 2 से। जैसे एग्जांपल के तौर पर 1 3 7 2, 4 6 8, 5 डबल ज़ीरो, नाइन डबल सिक्स, इन सब के अंत में 2 8 0 6 1 1 डिजिट आपको देखने हैं और ये नंबर डिविजिबल है। अब हम बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल नंबर 3 की। 3 के लिए हमें बताया गया है कि जो भी नंबर दिया गया है उस नंबर के हर एक डिजिट को आप आपस में जोड़िए, यानी कि जैसे 1881 है तो 1 प्लस 8 प्लस 8 प्लस 1, और आप देखिए फाइंड लास्ट में क्या आता है, जैसे कि 18। क्या जो टोटल आया है सम होने के बाद यानी प्लस होने के बाद क्या वो नंबर 3 से डिविजिबल है? तो आंसर है यस। अगर डिविजिबल है तो 3 से भी डिविजिबल है वो नंबर, बड़ा नंबर। अब हम बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 4। 4 के लिए हमें ऐसा बताया गया है कि लास्ट के दो डिजिट जो होते हैं किसी भी नंबर के, अगर वो 4 से डिवाइड करके देखें, चेक करें, अगर होता है तो 4 से डिविजिबल, अगर नहीं तो फिर नहीं। जैसे three zero double seven six, six three seven eight four, eight six four, अगर ये 4 से डिविजिबल है तो इनके लास्ट के दो डिजिट जैसे थ्री ज़ीरो डबल सेवन में से seven six, three six seven eight four में से एट फोर और एट सिक्स फोर में से सिक्स फोर, ये 4 से डिविजिबल है, इसीलिए वह ऊपर के दिए गए नंबर भी 4 से डिविजिबल हैं। अब डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 5, 5 के लिए हमें यह बताया गया है कि कोई भी नंबर जिसके लास्ट में 5 हो या 0 हो, यस, उसका जो लास्ट का डिजिट 5 या 0 हो तो वो 5 से भी डिविजिबल है। यस, वैसे तो आपने 2 में भी देखा था कि 2 के लिए भी यही सेम है कि अगर 0 है तो डिविजिबल है, तो 5 में भी वही है, तो 5 और 2 में कॉमन है कुछ। अब हम बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 6। 6 के लिए हमें बताया जाता है कि अगर कोई एक नंबर 2 से डिविजिबल है, यानी कि 2 की प्रॉपर्टी लग रही है और 3 की भी प्रॉपर्टी लग रही है, तो 2 3 या 6 होता है, इस हिसाब से और 6 से भी क्या हो जाएगा डिविजिबल। जैसे फॉर एग्जांपल 5922 है तो लास्ट में 2 है इसलिए वो डिविजिबल है 2 से। अब 5 प्लस 9 आंसर 14, 14 प्लस 2 आंसर आएगा आपका 16, 16 प्लस 2 18, तो 18 भी 3 से डिविजिबल है, इसीलिए यह नंबर 6 से डिविजिबल है। तो आपको 2 और 3 से चेक कर लेना है और फिर बाद में डिसाइड हो जाएगा कि 6 से डिविजिबल हो पाएगा या नहीं।
अब divisibility rule of seven, seven के लिए हमें बताया गया है कि difference between twice the last digit and the number formed by the other digit is zero और अ मल्टीपल ऑफ सेवन। यस, तो यहाँ पे बताया गया है कि जो लास्ट का डिजिट है, चलिए मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। जैसे यहाँ पे देखेंगे नंबर दिया गया है टू नाइन सेवन फाइव, इसका जो लास्ट का डिजिट है वो फाइव है। अगर उसको आप डबल कर देते हो यानी कि फाइव टू ज़ा टेन, और टेन को अगर आप सब्ट्रैक्ट करते हो टू नाइन्टी सेवन से तो कितना बचेगा, टू एटी सेवन। अब आप इसको देखिए डिवाइड करके क्या सेवन से डिवाइड हो रहा है, अगर यस तो ये डिविजिबल सेवन से हो सकता है। तो काफ़ी इजी आंसर इसका भी। अब हम बात करेंगे यस जी यानी कि एट वन, एट का डिविजिबिलिटी रूल क्या है। यस, इसमें हमें बताया गया कि अगर लास्ट के तीन डिजिट एट से डिवाइड हो सकते हैं, फोर में तो टू बोला गया था और एट में तीन डिजिट के बारे में बताया गया है। लास्ट के तीन डिजिट अगर डिवाइड हैं तो वह नंबर भी एट से डिवाइड हो सकता है। अब हम बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ नाइन। नाइन में हमें बताया गया है, मान लीजिए, मान लीजिए कि कोई भी, यस, कोई भी जो नंबर है, यस, नाइन के लिए क्या बताया गया है, तो नाइन के लिए यहाँ पे क्या बताया गया है कि इसमें बताया गया the sum of its digit divisible by nine, बिल्कुल थ्री का डिविजिबिलिटी रूल अप्लाई है। आप ऐड कर दीजिए, जो सम आता है अगर वो नाइन से डिविजिबल है तो वो नंबर भी डिविजिबल भी है। यस, ओके, काफ़ी इजी। अब हम बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ टेन। टेन के लिए यहाँ पे हमें बताया गया है प्यारे बच्चों कि टेन से वो नंबर डिविजिबल है, yes, at the ones place of the number is zero. अगर जो लास्ट का डिजिट वो क्या है, सिर्फ ज़ीरो है, तो वह नंबर टेन से डिविजिबल है। तो काफ़ी इजी। यस, अब हम last but not the least बात करेंगे डिविजिबिलिटी रूल ऑफ इलेवन। इलेवन में के डिविजिबिलिटी रूल में हमें बताया गया है कि a number is divisible by eleven if the difference between the sum of the digit at odd place and the sum of the digit at even place is either zero और मल्टीपल। यानी कि इसमें ऑड और इवन को फॉलो करना है, और अगर उन दोनों नंबर को आप सब्ट्रैक्ट करते हो उसके बीच का आंसर, यस, यानी कि ऐड करते हो, अगर वो ज़ीरो निकला या इलेवन निकला तो वो नंबर डिविजिबल है। चलिए एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल में देखेंगे तो two seven eight nine six question दिया है। इसमें अगर मैं आपको इवन ऑड के बारे में समझाऊं तो जो पहला नंबर है that is even, यानी कि एट टू एट, जो थर्ड नंबर है वो इवन, और जो सिक्स, तो इवन नंबर एक तरफ बना लिया आपने और ऑड नंबर एक। अब आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करिए, अगर इनका आंसर ज़ीरो या इलेवन बचता है तो वो डिविजिबल है किससे? इलेवन से। तो काफ़ी इजी ये भी सम था जो आपने सॉल्व कर लिया। अब बच्चों हम एग्जाम्पल की ओर देखेंगे और एग्जाम्पल में सीखेंगे। यस, एग्जाम्पल में हमें बताया गया है जैसे test the divisibility rule of two, तो टू का हमें पता है और डिवाइड करके आप आंसर चेक कर सकते हैं। Then divisibility rule, ये आप फॉलोइंग जो दिए गए हैं इनसे आप चेक करके बताइए। यस, तो काफ़ी इजी है। एग्जाम्पल में आप देखेंगे तो डिवाइड है, उसका रीज़न और कॉज भी आपको दिया गया है प्यारे बच्चों। अब हम बात करेंगे यस एग्जाम्पल नंबर थ्री की, जिसमें हमें बताया गया है कि which of the following is a prime number. दिए गए में से कौन सा प्राइम नंबर है, और प्राइम नंबर की परिभाषा हमने पढ़ी है कि उसका मतलब ये होता है कि जो नंबर के दो फैक्टर हों वो प्राइम नंबर है। तो चलिए देखिए, जैसे कि हमें नंबर दिया गया है टू डबल सेवन, तो अब इसमें क्या करेंगे, अब हमारे, हमें पता है कि हमारे पास जो प्राइम नंबर है वो नाइनटीन तक है। तो यस, तो अब हम यहाँ पे देखेंगे we find that कि two seventy seven is not divisible by any of this prime number, यानी कि यस ये जो नंबर है ये किसी भी प्राइम नंबर से, यानी कि एक प्राइम नंबर दूसरे प्राइम नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता, तो नहीं हो रहा है, इसीलिए ये प्राइम नंबर है। क्या है? प्राइम नंबर है। समझ गए? अच्छा, अब हम ऐसे ही two three three two three के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमें वापस नंबर दिए गए हैं, उनसे टेस्ट करिए डिवाइड हो रहा है क्या। तो आप देखेंगे कि ये नंबर नाइनटीन यानी कि सेवनटीन से डिवाइड हो गया है, इसीलिए एक प्राइम नंबर से एक नंबर डिवाइड हो गया, इसीलिए वो प्राइम नंबर नहीं बन सकता। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर सी भी दिया गया है। फिर आपको यहाँ पे एक टेबल दिया गया है और आगे एक्सरसाइज नंबर 3.2 दिया गया है। रिमेंबर में हमें एक चीज़ दी गई है जिसका ध्यान रखना है कि every prime number is an odd number except two. Two को छोड़कर सब जो है वो ऑड नंबर है। There is no largest prime number, सबसे बड़ा प्राइम नंबर कोई है ही नहीं। फिर there are infinitely many prime number, prime number तो बहुत सारे हो सकते हैं। A natural number greater than two is either a prime number और it can express as product of prime number, यानी कि ग्रेटर देन टू से है या तो वो प्राइम नंबर है या तो प्राइम नंबर का क्या है, प्रोडक्ट है। स्मॉलेस्ट नंबर प्राइम नंबर क्या है, टू। ओके, तो इन बातों का ध्यान रखना है। अब चलिए हम जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं एक्सरसाइज नंबर 3.2। ओके, जैसा कि प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं हम स्क्रीन पे आ चुके हैं और यहाँ पे हमें एक्सरसाइज नंबर 3.2 सॉल्व करने बताया है। यस, यहाँ पे हमें डिविजिबिलिटी रूल ऑफ टू का टेस्ट करना है और यस और नो में लिखना है कि कौन सा नंबर डिवाइड हो सकता है और कौन सा नहीं। तो आंसर आपके स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी हमें बताया गया है कि कौन सा नंबर थ्री से डिविजिबल है। तो थ्री के डिविजिबिलिटी रूल को चेक करने के लिए जो आपको बताया गया है पैरामीटर वो आप सेट कर दीजिए और प्लस करके आंसर चेक कर लीजिए कि वेदर it is divisible और नॉट, और आपको यस और नो लिखना है।
फिर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की, जिसमें हमें डिविजिबिलिटी रूल ऑफ टू के फोर के बारे में बताया गया है। हमें पता है लास्ट के अगर दो नंबर फोर से डिविजिबल हैं तो वो नंबर भी डिविजिबल है। तो आप ट्वेंटी डिविजिबल है, सिक्सटीन डिविजिबल है, फोर्टीन डिविजिबल है, नो, आंसर होगा नहीं। ऐसे divisibility rule of five, last में ज़ीरो या फिर फाइव होगा तो डिविजिबल है, तो पहला नंबर डिविजिबल नहीं हो सकता, सेकंड हो सकता है, यस, थर्ड भी हो सकता है, क्यों, लास्ट में ज़ीरो है। Then divisibility rule of six लगाइए। सिक्स का रूल क्या बताता है, जो नंबर टू या थ्री से डिविजिबल हो, यानी कि दोनों, दोनों से कॉमनली डिवाइड हो जाए, तो वो सिक्स से भी डिविजिबल है। तो काफ़ी इजी एक्सरसाइज ही ये है, आप देख सकते हैं, और आप इसको ऐसे करके सॉल्व भी कर सकते हैं। Then eight का डिविजिबिलिटी रूल लगाइए, लास्ट के तीन डिजिट डिवाइड करके देखिए, अगर हो रहा है तो यस, नहीं है तो नो। यस, काफ़ी easy exercise. Question number seven की अगर मैं बात करूँ तो नाइन का डिविजिबिलिटी रूल, सारे नंबर को ऐड करके देखिए, चेक करिए, अगर है तो यस, नहीं है तो नो। यस, काफ़ी easy question. Question number eight में हमें टेन के बारे में बताया गया। टेन में हमें पता लास्ट में क्या आना चाहिए, last digit should be zero, अगर है तो यस, नहीं है तो नो। काफ़ी इजी एक्सरसाइज। इलेवन के लिए हमें पता है कि ऑड और इवन नंबर का आपस में ग्रुप बना रहा है और बीच में सब्ट्रैक्ट करना है। जैसे नाइन एक ऑड नंबर है, वन ऑड नंबर है, यस, तो आप देख सकते हैं ऑड और इवन जो आपको मिलेंगे उसका आप ग्रुप बनाइए और आप ऐड कर सकते हैं। जैसे पहला number even odd even odd even, ऐसे करके प्लस माइनस कर लीजिए और आंसर देखिए क्या आता है। फिर ऐसे ही वापस हम ऑड और इवन बना लेंगे, तो पहला जो आता है इवन then odd, इसमें कोई नंबर ऑड इवन नहीं है, यस, आगे पीछे नंबर जगह देखना है, यस, ऑड, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये मैं करता हूँ तो ये, ये इवन है, ये ऑड है, इवन है, ऑड है, इवन है, तो इवन को आपस में प्लस कर लीजिए जो, जो नंबर मैंने बताया, और फिर ऑड वाले प्लस कर लीजिए, सब्ट्रैक्ट करके देखिए आंसर आता है क्या, यस, ओके। तो अगर आप आंसर इलेवन या ज़ीरो आता है तो आप इसका मतलब राइट हैं, यस। तो काफ़ी इजी एक्सरसाइज ये भी है। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन में हमें बताया गया है कि which of the following are prime number, दिए गए में से प्राइम नंबर कौन सा है। जस्ट अभी आपने थोड़ी देर पहले ही सीखा कि कुछ नंबर्स हैं प्राइम, अगर उनसे कोई नंबर डिवाइड हो जाता है, चेक करना है तो आपको देखना है, डिवाइड अगर हो गया तो प्राइम नहीं है, अगर नहीं होता है तो प्राइम है, यानी कि 167 प्राइम है, 179 प्राइम है, 267 प्राइम नहीं है, यस 354 प्राइम है। तो आपको चेक करना है, डिवाइड करके चेक करना है। अगर डिवाइड होता है तो प्राइम नहीं है, अगर नहीं होता है तो प्राइम है। ओके, लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे, yes, question number eleven. Question number eleven में हमें बताया गया है कि in each of the following number replace star by the smallest number to make it divisible by three. Star को आप रिप्लेस करें थ्री से, यस, ताकि आपको यस नंबर किससे डिवाइड हो सके, थ्री से।
तो कुछ ऐसा नंबर ऐड कर दीजिए ताकि और वो सबसे स्मॉलेस्ट हो और थ्री से ऐड हो जाए। तो देखिए हमने यहाँ पे वन ऐड कर दिया है और आप देख सकते हैं कि डिवाइड हो गया। कोई बड़ा नंबर नहीं लेना है वन की जगह, वन स्मॉलेस्ट नंबर से ही काम करके देखना है। अगर वन लगता है तो वन, टू लगता है तो टू, थ्री लगता है तो थ्री। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन भी दिया गया है। स्टार की जगह हमने वहाँ पर आप देखेंगे यस क्या नंबर रख लिया है, ज़ीरो, और सॉल्व करके देखा और आंसर हम ला रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें तो यहाँ पे भी हमें स्टार की जगह नाइन से डिविजिबल होने वाला सम, कोई भी एक ऐसा छोटा नंबर रखना है जो डिवाइड हो सके। तो हमने चेक कर लिया है और हमें आंसर मिल रहा है। Then question number thirteen, question number thirteen last question है इस एक्सरसाइज का। इसमें हमें इलेवन से डिवाइड करने वाला नंबर रखना है। तो देखिए जो स्टार है वहाँ पे आप कोई भी नंबर रख सकते हैं और बस शर्त यह है कि उसका जो भी डिविजिबिलिटी रूल आपको ने लगाया है वो चेक करके देखना है, बराबर करने पे वही आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा। अगर डिवाइड हो रहा है कोई भी नंबर ऐड करने से तो वो आंसर डिविजिबल है। यस, जैसे यहाँ पे अगर आप देखें तो हमने यहाँ पर फाइव को लिया गया है, हमने ऑड इवन कर लिया है और सिक्सटीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट किया तो इलेवन बच रहा है, इसलिए डिविजिबल है। तो काफ़ी इजी ये भी एक्सरसाइज है प्यारे बच्चों, जो हमने आराम से सॉल्व कर ली है। ओके।